जोस्तो बॉल्यूड का रवया पलसी एंटी हुंदू रहा है और बॉल्यूड के कुछ हिंदू इरोधि दालाल हिंदूइजम को डेश्ट्रॉई करने में लगे हुए है हम आगे आपको जो दिखाएंगे उससे आप बॉल्यूड के इस काले सर्च से रुबरू हो जाएंगे आभी आभी शम्षरा का जो ट्रेलर आया है उसमें संजदत के माते पे वैसनव तिलक दिखाया गया है जो इस मुई में विलन का रोल कर रहे है अब तो ऐसा ट्रेन चल रहा है कि हर दूसरी बॉल्यूड मुई में विलन के माते पर तिलक दिखाया जाता है जो एक प्रकर से हिंदु दर्म की विटम बनाए अमर अगबर एंथोनी वैसे तो सबको एक सेकुलर मुवी लगती है लेकिन इस मुवी में भी अमिता बच्चन और रुशी कोपूर को बड़ा धार्मिक दिखाया गया है पर अमर यानी विनोत खन्ना जो एक हिंदु कैरेक्टर है उसे कभी मंदिर जाते नहीं दिखाया गया है बॉल्यूड में जब भी कोई इमानदार गरीब कैरेक्टर दिखाना होता है तब शोले में जैसे एके अंगल को दिखाया गया है वैसे कैरेक्टर दिखाये जाते है मुई में निकेटिव रोल वाला केरेक्टर दिखाना हो तो बॉल्यूड वाले उसके माथे पे तिलक लगा देते हैं जैसे कि वास्तव का संजदत्त, सिंगम का प्रकशराच या सरकार में अमिताप बच्चन इतना ही नहीं ब्रश्टाचारी, बनिया, नेता या ठाकूर यही बॉल्यूड वाले अक्सर ख्रीचन या मुस्लिम केरेक्टर जैसे फादर या मौलवी को होनेश्ट हेल्पूल दिखाते नजर आते हैं, मुस्लिम केरेक्टर को अक्सर पेट्रोटिक एंड विक्टिमाइड दिखाया जाता है, तो इंडिया नागरमी का गलत तरीके से प्रेजन्टेशन किया जाता है, पीके मुई में हिंडियू दोटाओ की काफी विटमबाना की गई थी, तो दूसरी तरफ पाकिस्तानी पीपल्स को काफी अच्छा दिखाया गाया था, टाइगर जिन्दा है में तो पाकिस्तान के ISI को भी बूटिफुल और इनोसंट है कि वो आपने मुविट्स के नाम सेकसी दुर्गा, सेकसी रादा या लक्षिम बाम ऐसे देवताओ के नाम पर रखने लगए है, बॉल्यूड की परजानिया, देव और फिराक जैसे मुविट्स तो ऐसा दिखाती है कि बौवसंग के हिंदु बीचारे मुस्लिमों पर ब आपकी राय हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखे, और अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगाओ, तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल बटन जरूर दबाईए, जैहिन!